So hey guys welcome back to our channel gossip with suman. तो भाई आप लोगों ने कुछ सीरियल्स पहले देखे होंगे टीवी में, लेकिन कुछ सीरियल्स आजकल जो है हमारी व्लॉगिंग में चल रहे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ भालू की और उनकी बहन की। जैसे कि आपको पता है कि दो तीन दिन से जो है ना पूरे वाई टी पे कोहराम मचा रखा है भालू भाई ने। एक्चुअली देखिए, पहले तो उन्होंने अपना चैनल बंद कर दिया था, लेकिन जैसे ही वो वापस आए हैं चंडीगढ़ से और आने के बाद जब उन्होंने जो पहली वीडियो बनाई जिसमें कुछ एक लाइन ऐसी बोल गई कि मैं चंडीगढ़ से वापस क्यों आया, मैं सबकी पोल खोलूँगा, मैं ये करूँगा वो करूँगा, तो उसके बाद लोगों का इतना ज़्यादा जमावड़ा लग गया था उनके चैनल पे जाके comment सेक्शन में कि वो वेट कर रहे थे नेक्स्ट डे का। लेकिन जैसे ही नेक्स्ट डे होता है तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, एक स्क्रिप्ट सी बनाई, जैसा कि वो अपने चाचा चाची को लेके आए और अपने घर की बातें वहाँ करते हुए नज़र आए। लेकिन मेरे को एक चीज़ यहाँ पे ये समझ नहीं आई कि जब उनकी दादी यहाँ है ही नहीं, जिनको गए हुए भी इतने साल हो चुके हैं, तो उनकी बार बार बातें करने का क्या मतलब था उनका। ये एक सोची समझी एक स्क्रिप्ट रची गई थी, मतलब लोगों को का जो माइंड है, जैसे कि पहले वो बोल चुके थे फरमान मलिक के बारे में, तो उसके बाद लोग यही सोच रहे थे ये कुछ बताएंगे बताएंगे, लेकिन नहीं, एकदम से जो है ना वक्त बदल गया, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। वो डायलॉग आपने सुना था ना, ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो, तो बस लोगों के साथ जो है यही हुआ। comment सेक्शन में जा जाके लोग बस यही पूछ रहे थे क्या ड्रामा लगा रखा है, हमें क्या लेना देना है आपकी दादी से, आप ये क्या बता रहे हो, कंटेंट के नाम पे आप लोग क्या दिखा रहे हो, सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ के लिए लोगों को पागल बना रहे हो। लेकिन इस चीज़ को देखते हुए हमारे भालू भाई फिर भी नहीं रुके, तो उन्होंने जो है ना कुछ एक्सपोज करने की सोची और अपनी बहन को ही एक्सपोज कर दिया, बड़ी वाली को। तो बड़ी वाली को कॉल लगाया और उसकी जो है कॉल रिकॉर्डिंग कर ली। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं यहाँ कहना चाहूँगी, गलती है उनकी बड़ी बहन की बहुत बड़ी, क्योंकि देखिए उनकी एक आदत रही है कि वो हमेशा अपने परिवार की बुराई करती है, परिवार की आपस में फूट जो है पड़वाती है। पहले छोटे भाई की कहीं बुराई करी, वो उनकी रिकॉर्डिंग वायरल हो गई, उसके बाद जो है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा नाटक किया, बीमार हुई, ये वो रोना धोना किया अपने चैनल पे। उसके बाद ये चीज़ थोड़ी सी शांत हुई, तो उसके बाद जब इनकी छोटी बहन को भालू भाई ने उल्टा सीधा बोला तो एकदम से जो है ना ये पलट गई थी, अपने भाइयों से रिश्ता ख़त्म कर लिया था और अपनी छोटी बहन के साथ जा मिली थी। लेकिन अब एक्चुअली क्या हुआ है कि जब से इनको पता लगा है कि जागरण है और जागरण में हमें जाना है, तो ये भाइयों की तरफ जो है ना फिर दोबारा से उनके पासे में जो है चली गई हैं और कुछ ऐसी बातें बोली जो कि उन्होंने रिकॉर्ड कर ली। और वाकई में रिकॉर्ड करनी भी चाहिए। देखिए अगर कोई घर का इंसान हो, वो सबसे बड़े, उन्हें तो इवन समझाना चाहिए था अपने भाई को कि भाई इस तरह की बातें मत कर और आपस में माफ़ी मांग लो, और परिवार तो खैर एक ही है ना, हर कोई मत देखो परिवार वाला ही काम आता है। लेकिन नहीं, उन्होंने ये नहीं किया, वो तो उल्टा जो है बुराई करती हुई नज़र आई अपनी छोटी बहन की कि वो तो तुझे ये बोल रही थी, ये बोल रही थी, वो बोल रही थी कि मैं मर जाऊंगी तो वो आए ना, ये ना करे, वो ना करे। फिर भी जो है ना भालू ने एक चीज़ बड़ी अच्छी दिखाई, उन्होंने बोला कि मैं तो माफ़ी मांगने को भी तैयार हूँ, मुझे कोई भी एक बार सीधे मुंह से बात तो करे। लेकिन उनमें अब I think अकड़ ही इतनी है कि वो बात भी नहीं करना चाहते, क्योंकि वो अपने पैरों पे स्टैंड हो चुकी हैं और उन्हें लगता है शायद कि अब उनको जो है किसी की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन यहीं पे बात करें इनकी वाइफ की, भालू की, पनोज आंटी की, तो हाँ वो वाकई में एक अच्छी लेडी है जो कि एक परि मतलब एक पारिवारिक लेडी है वो। और उन्होंने जैसे कि अपनी सास की, अपनी दादी सास की सेवा करी, वो चीज़ें सारी जो हैं तारीफ़ करने वाली। ही आज भालू भाई का व्लॉग आया तो उनकी बड़ी बहन ने जब व्लॉग देखा तो वो एकदम से शौक रह गई कि ये क्या हो गया, मेरा तो भाई इसने जो है भांडा ही फोड़ दिया, अब छोटी बहन क्या सोचेगी मेरे बारे में कि मेरी ही चुगलियाँ कर रही थी वहाँ पे। तो जब वो सुबह ही अपना जो है व्लॉग डाल दिया कि आज सबको दिया जवाब, तो जवाब के बदले कुछ नहीं दिया, सिर्फ और सिर्फ वही रोना धोना, मैं ये हूँ मैं वो हूँ। इवन comment सेक्शन में भी लोगों ने उन्हीं को जाके लताड़ा कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपकी तो ये शुरू से आदत रही है कि इधर की बात आप उधर करते हो, घर में चुगलियाँ लगाते हो, बहन भाई के आपस में लड़ाई करवाते हो, तो आपको ऐसा काम नहीं करना चाहिए। एक बात और है, जब भालू भाई जो है अपनी बहन से बात कर रहे थे तो उन्होंने एक चीज़ बोली, अगर किसी ने गौर की हो, कि मेरा तो वो, मैंने तो वो चैनल भी बंद कर दिया इसके मारे, और ये वाला चैनल भी मेरा तो ऐसे ही पड़ा था, पर देख ले अब दो दिन से मैं, मैं मैंने चैनल को दोबारा खड़ा कर दिया है। तो भाई साहब ये बात बताओ कि आपने झूठे कंटेंट डाल के खड़ा किया है ना। अगर आप डेली की अपनी व्लॉगिंग देखोगे तब देखना आपके व्यूज़ कितने आ रहे हैं। अभी कंट्रोवर्सी पे तो हर किसी के व्यूज़ आ जाते हैं, लेकिन जब आप एक नॉर्मल व्लॉगिंग करते हो, अपने घर परिवार बच्चों को दिखाओगे, तब बताना कि हंड्रेड के व्यूज़ आपके आते हैं या नहीं आते। और हाँ, ये पूरा का पूरा स्क्रिप्ट ही लग रहा था, जैसा कि पहले भी होता आया है कि जब भी चैनल डाउन जाता है कुछ ना कुछ कंट्रोवर्सी की जाती है, आपस में लड़ाई की जाती है, एक दूसरे को नीचे दिखाया जाता है सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ के लिए, जो कि ये बहुत शर्म वाली बात है। आप लोगों का क्या कहना है इनके बारे में comment करके ज़रूर बताइए, जैसा भी आपकी राय हो comment ज़रूर करना। सो बाय बाय, मिलती हूँ मैं आपसे एक न्यू वीडियो में। Bye bye.